कन्नड़ फिल्मों के सुपरस्टार पुनीत राजकुमार का हार्ट अटैक होने के कारण देहांत हो गया। sidharth shukla केवल 40 साल की उम्र में हार्ट अटैक के कारण ये दुनिया छोड़ के चले गए और पुनीत राजकुमार की उम्र भी अभी सिर्फ 46 साल थी। अब सवाल दोस्तों ये उठता है, और ये वीडियो बनाने का मकसद भी ये है कि यंग लोगों में, युवाओं में इतनी कम उम्र में हार्ट अटैक क्यों हो रहे हैं, उसके पीछे कारण क्या है? क्या पहले भी ऐसे कम उम्र के लोगों में हार्ट अटैक हुआ करते थे या अभी ये कोई नया ट्रेंड है कि इतनी जल्दी जल्दी कम उम्र के लोगों में हार्ट अटैक के कारण मौतें हो रही हैं? तो दोस्तों ये अगर देखा जाए तो एक लाइफस्टाइल डिजीज़ है। जैसे हमारा खाने पीने का ढंग, रहन सहन का तरीका बदला है, तो जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ेज़ हैं उनका ख़तरा लगातार बढ़ता रहा जा रहा है, चाहे वो हाइपरटेंशन हो, चाहे वो हार्ट अटैक हो, चाहे वो स्ट्रोक हो या ब्लड प्रेशर, ब्लड शुगर की बीमारियां हों। अब उसी कड़ी में एक ये कारण आ जाता है हार्ट अटैक होने का। लेकिन हार्ट अटैक क्यों हो रहा है? ये लोग तो जिम भी जाते हैं, बिल्कुल चुस्त दुरुस्त रहते हैं, खान पीन का भी ध्यान रखते हैं, उसके बाद भी ऐसा क्यों? तो इस वीडियो में दोस्तों हम इन्हीं कुछ कारणों पर चर्चा करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसी क्या बातें हैं, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो ये हार्ट अटैक का कारण बन रहे हैं और क्या इनको अवॉइड किया जा सकता है। क्या ऐसी कुछ चीज़ें या ऐसे कुछ नियम हैं जिनको हम अपनाएं और ये बिना समय के जो हार्ट अटैक हैं इनको रोका जा सकता हो। और सबसे बड़ी चीज़ होती है कि आप स्मोकिंग शुरू कर देते हैं, धूम्रपान शुरू कर देते हैं। धूम्रपान सबसे बड़ा दुश्मन है हार्ट अटैक या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ के लिए। इसमें कहीं ना कहीं एक कारण अधिक मात्रा में अल्कोहल का सेवन या शराब का सेवन भी माना जाता है। हालांकि कम मात्रा में शराब फ़ायदेमंद होती है, लेकिन अधिक मात्रा में शराब का सेवन ये कारण बना सकता है हार्ट अटैक के भी, क्योंकि उससे ब्लड शुगर का लेवल बढ़ता है और ब्लड शुगर भी हार्ट अटैक को ईजी कर देता है। उसके अलावा दोस्तों जो रिफाइंड शुगर्स हैं, जो हम बाहर का पैक डब्बे बंद खाना खाते हैं, उसमें पता नहीं कौन कौन से केमिकल मिले होते हैं। हम बहुत ज़्यादा चिकना भोजन करने लगे हैं। हम जितने जंक फूड हैं जिसमें नमक बहुत ज़्यादा होता है, चिकनाई बहुत ज़्यादा होती है, सैचुरेटेड फैट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, एनिमल फैट का हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, हम रिफाइंड शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं शरीर के ऊपर एडवर्स इफेक्ट डालते हैं। नमक जो है वो ब्लड प्रेशर बढ़ाने का काम करता है और जो मीठा है वो ब्लड शुगर बढ़ाने का काम करता है और जो चिकनाई है वो शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ा देती है। अब अगर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाती है तो जो खून पहुंचाती हैं दिल को आर्टरीज़, जिसको कोरोनरी आर्टरीज़ कहते हैं, उनके अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा होने लगता है। और जब हम धूम्रपान करते हैं तो ये जो आर्टरीज़ हैं वो सख्त हो जाती हैं। अगर आर्टरी सख्त हो जाएगी और वहाँ पे कोलेस्ट्रॉल भी जमा होगा तो जो रास्ता वो नैरो हो जाता है। अगर हार्ट को ब्लड की सप्लाई नहीं मिलती है तो यही कारण हार्ट अटैक का होता है। इसी को हार्ट अटैक कहते हैं कि जब हार्ट को ब्लड की सप्लाई पूरी तरह से जाना रुक जाए या कम हो जाए। लोग ये कहते हैं कि जिम करिए, व्यायाम करिए, एक्सरसाइज करिए, तंदुरुस्त रहिए, लेकिन ऐसा क्यों है? क्योंकि दोनों ही केसेस में, चाहे वो sidharth shukla जी हों या चाहे वो पुनीत राजकुमार जी हों, इन दोनों में ये पाया गया कि इन लोगों ने जिम किया था, ये जिम करके आए थे और उसके बाद इनको हार्ट अटैक हुआ। तो इसका क्या कारण है? देखिए, इसके दो कारण हो सकते हैं। पहला तो ये सारी चीज़ें अगर इन्वॉल्व हैं, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा है, धूम्रपान करते हैं, ब्लड शुगर भी अगर बढ़ा हुआ है और आप बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते हैं। अब देखिए, आपके शरीर की एक लिमिट है, अगर आप लिमिट से ज़्यादा काम करेंगे तो आपके हार्ट को बहुत ज़्यादा पंप करना पड़ेगा। तो आप उतना ही व्यायाम करें जितना आपके शरीर की ताकत है। अगर उस पर ज़्यादा जोर डालेंगे तो ये सारे नुकसान हो सकते हैं, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, व्यायाम कर रहे होते हैं, वर्कआउट कर रहे होते हैं, तो आपका हार्ट रेट भी बढ़ता है एक लेवल तक जाके और आपका ब्लड प्रेशर भी उस समय बढ़ रहा होता है। और अगर नैरो होगी आर्टरी और ब्लड प्रेशर ज़्यादा होगा तो फिर चांसेस हैं कि वहाँ पर कोई क्लॉट जमा हो जाए या कहीं पर ये जो डिपॉजिट्स हैं कोलेस्ट्रॉल के वो जमा हो जाए और आगे खून का रास्ता बंद कर दें। बट इसके पलट जो मुझे बहुत बड़ा कारण समझ में आता है ख़ास तौर से जिम करने वाले लोगों में, क्योंकि जो आपका ट्रेनर है वो आपको मसल्स बनाने के लालच में कहता है कि आप ये कुछ प्रोटीन पाउडर इस्तेमाल करिए और कुछ साथ में उनके स्टेरॉइड्स भी इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं। और जो स्टेरॉइड्स हैं ये बहुत नुकसानदेह होते हैं। हालांकि आपका ये प्रोटीन का कंजम्पशन बढ़ा देते हैं, मसल्स का आपका मास बढ़ा देते हैं, मसल्स का साइज़ बढ़ा देते हैं, लेकिन ये एक कारण भी बन सकता है हार्ट अटैक होने का, क्योंकि आपकी बॉडी के मेटाबॉलिक फंक्शन को बदल देते हैं। उसके अलावा जो डेकाड्यूराबोलिन या इस तरह के जो स्टेरॉइड्स हैं उनका नुकसान होता है कि ये नपुंसकता बंद करते हैं, टेस्टोस्टेरोन के लेवल को भी कम कर देते हैं। इसलिए जिम में कई बार आपने देखा होगा ट्रेनर टेस्टोस्टेरोन इंजेक्शंस लेने की सलाह भी देता है। तो इन स्टेरॉइड्स के इस्तेमाल से बिल्कुल बचें। आप नेचुरल प्रोटीन खाइए, नेचुरल भोजन करिए, हरी साग सब्जियां खाइए, अंडा खाइए, मछली खाइए, मगर नेचुरल फूड के अलावा जो आर्टिफिशियल या बनावटी खाने हैं उनसे आप बचें और आर्टिफिशियल तरीक़ों से अपने मसल के मांस को बढ़ाने से बचें, क्योंकि ये बहुत बड़ा कारण है हार्ट अटैक का। और मुझे लगता है कि शायद जिम करने वालों में यही एक कारण है, उनको स्वस्थ होते हुए भी, हुष्ट पुष्ट होते हुए भी, चुस्त दुरुस्त होते हुए भी क्यों हार्ट अटैक आ जाते हैं, तो ये बड़ा कारण है क्योंकि आप स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं और स्टेरॉइड्स एडवर्स इफेक्ट डालते हैं। उसके अलावा एक सेलिब्रिटीज़ में बड़ा चलन है अच्छा दिखने का, तो एक दवाई होती है बोटॉक्स के नाम की। तो बोटॉक्स के जो इंजेक्शन्स इस्तेमाल करते हैं लोग, स्किन में बोटॉक्स के इंजेक्शन लगाते हैं तो स्किन को जो है ना सिकोड़ती है, मसल्स को टाइट कर देती है, तो इससे जवान लगने लगता है, हीरो, सेलिब्रिटी, हीरोइन के फेसेस पे झुर्रियाँ नहीं दिखती हैं। मगर अगर ये मसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, टाइट करता है, तो इसका इफेक्ट कहीं ना कहीं आर्टरीज़ पे भी उसी तरह का जाके पड़ता है कि जब आप ज़्यादा मात्रा में बोटॉक्स ले लेते हैं तो ये कारण बनता है हार्ट अटैक का या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ का। और आपने सुना होगा जिन दोनों श्रीदेवी जी की मौत हुई थी, ये बात निकल के आई थी कि शायद वो बोटॉक्स का ज़्यादा इस्तेमाल करती थी, ये कारण हो सकता है उनको हार्ट अटैक होने का। तो मुझे लगा कि ये सारी चीज़ें आपको बतानी चाहिए, यंग पॉपुलेशन को ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि अगर आप जिम जाते हैं तो आप नेचुरल भोजन पे ध्यान दें, आप घर के बने खाने पे ध्यान दें, वो पाउडर्स, वो स्टेरॉइड्स, उन सब के चक्करों में ना पड़ें। और अगर खुले में एक्सरसाइज करें तो बहुत अच्छा है। धूम्रपान से बिल्कुल बचें, नमक मीठे का कंट्रोल करें। चिकनाई आप खा सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको उसको पचाना पड़ेगा, तो आप कैलोरीज को बर्न करें। और ख़ास तौर से बोटॉक्स का इस्तेमाल बहुत अच्छा नहीं है, एक लिमिट में हो तो बेहतर है, लेकिन अगर ज़्यादा होगा तो ये कारण बन सकता है किसी की मृत्यु का भी। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लोगों को शेयर करें सो that ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसका फ़ायदा मिले। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें सो that आपको सारे नोटिफिकेशन समय पे आते रहें और जो मैं वीडियो आपको भेजता हूँ वो आपको मिलते रहें। धन्यवाद।